है रोस्टिंट फंक्षन की पिछरी लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि 101 फंक्षन क्या होता है अन्टो फंक्षन क्या होता है और बाइजिक्टरी फंक्षन क्या होता है इसकी definitions हम लोगों ने देखी थी और साथ में एक एक example देखा था कि कैसे किसी function को 11, 12 या फिर byjectory हम लोग सो करते हैं तो अब हम लोग आज की lecture में different type की questions देखेंगे जहां पर हम लोग 11, 12 और byjectory function के बारे में detail में discuss करेंगे तो देखें कुछ questions हैं जिसको हम लोग देखते हैं question number 1 देखें यहां पर धान दीजिए का गया कि एक real function है या far to r और defined fx is equal to mod x यहां पर यह चेक करना है कि यह जो given function है क्या 11 और 12 है तो देखें 11 का मलब क्या बताया गया था कि different की image is different होनी चाहिए और अंटो का मलब बताया था कि co domain के सभी member engaged होनी चाहिए या आप कर सकते हैं कि range co domain के equal होना चाहिए तो अब इसको देखें टेस्ट करते हैं परले question को क्या defined fr to r और fx is equal to mod x तो अब यहां पर एक बात ध्यान दीजिए modulus function को अगर आप देखते हैं तो corresponding negative और positive number की में same आती है तो इसका मलब है कि अगर कोई function ऐसा है जो one one नहीं है तो उसके लिए सबसे best proof है example आप example से लेकि बता दीजिए कि different की में same आ रही है तो यह so हो जाएगा कि यह function one one नहीं है तो देखिए हम लोग यह आज़र कर पा रहे हैं example के तोर पे हमने one और minus one r का element लिया न r मलब r domain का element लिया अब यहाँ पर देखिए f one निकालते हैं और f minus one निकालते हैं तो देखेंगे कि one रखेंगे तो mod one one आएगा minus रखेंगे तो भी mod one minus one one आएगा मलब क्या देख पा रहे हैं कि one minus one के equal नहीं है but f one जो है f minus one के equal है मतलब क्या हुआ कि यह जो function है different key में same दे रहा है इसका मलब यह function one one नहीं हुआ अब देखिए now अब आंटो देखना है तो देखिए यह जो function है इसका range क्या होता है देखिए इस function का जो range है ठीक है इस function का जो range है वह zero to infinity है और question में जो core domain mention किया गया है वह क्या है r है तो यहाँ पर आप आप ज़र कर पा रहे हैं कि जो range है function का वह core domain के बराबर नहीं है तो range अगर core domain के बराबर नहीं है इसका मतलब है कि your face not unto function मतलब यह जो given function है वह one one भी नहीं है और साथ में unto भी नहीं है ठीक है अब देखिए दोसरा एक जाँपल हम लोग टेस्स करते हैं if r to r है और define कैसे है भई if x बराबर get us integer function x तो आप यहाँ पर एक बात देख रहे होंगे कि get us to your function में आप integer रखते तो integer आता है non integer रखते तो preceding integer आता है तो अगर इसका behavior समझ रहे है तो यह देख रहे हैं कि one रखेंगे तो one आएगा अगर one point one भी रखेंगे तो भी one आएगा क्यों भाई one point one integer नहीं है न तो just feeding sitting value कौन से होगी one इसका मतलब क्या हुआ कि यह अगर समझ रहे है तो यह समझ पाएंगे कि यह जो function है यह one one नहीं होगा क्योंकि इसे बहुत से different number की images same आएंगे तो इसको कैसे लिखेंगे तो पहले हम result लिख देंगे यह फिस not one one यह फिस not one one अब इसके लिए देखें for example नहीं है तो example based है one and one point one element of our domain तो यह देखिए one not equal to one point one but यफ one और यफ one point one दोनों की में same होगी कितनी होगी one ठेक तो इसका मनलब है कि हम लोग यह justify कर पाए कि यह जो given function है वो one one function नहीं है अब देखिए one two के लिए आते है range तो आप यह देख रहे हैं कि modulus function की बात जहां तक थी तो वहाँ पर देखिए range था 0 to infinity है ना और code domain था R बराबर नहीं था तो वो one two नहीं हुआ वही बात यहाँ पर देखते हैं इस function का जो range होता है वो Z होता है मतलब क्या get a series of function में हमेशा जो answer आता है result आता है वो अब कोई integer आता है मतलब इसका जो range है वो Z है जबकि इस function का जो code domain mention किया गया है R है तो क्या देख रहे हैं कि range of F not equal to code domain of F है न तो इसका मतलब है कि जो F है is not answer function तो यह जो function है वो answer नहीं हो पाया ठीक अब हम लोग third पर आते हैं देखे F R to R है ठीक है define कैसे है F X is equal to X square तो अब यहाँ पर देखे square आ गया तो आप इस बात को समझ रहे है कि corresponding negative positive number का square same होता है 1 का square भी 1 minus 1 का भी square 1 इसका मलब है कि यहाँ पर भी देख रहे हैं कि different key में same आ रही है न तो पहले क्या लिख देंगे F is not to 1,1 ठीक बात है भाई F 1,1 नहीं है अब for example क्या ले लेंगे इसमें तो यहाँ पर ले लेते हैं हम लोग क्यों सा 1 and minus 1 element of our domain देखिए 1 not equal to minus 1 but F 1 is equal to F minus 1 दोनों की value रखेंगे तो कितना आएगा 1 इसका मतलब हम लोग यह सो कर पाए कि F is not 1,1 function ठीक बात है तो अब हम लोग देखे अंटों पर आते हैं देखे यह जो square function है इसका range जो है 0 या 0 से बड़े नंबर होते हैं क्यों भाई क्योंकि किसी भी quantity का जो square है 0 या 0 से बड़ा ही आएगा न तो इसका जो range है इस function का वह क्या है 0 to infinity जबकि mention co domain जो है इसका क्या है R है तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो range है range of f not equal to co domain of f इसका मतलब है कि f is not unto function मतलब यह जो function given है वह function unto function नहीं अब हम लोग 4th part डिसकस करते हैं तो देखे 4th part में function जो है f defined है 0 to infinity to r और कैसे defined है f x is equal to mod x और इसको check करना है कि यह function 11 या 12 है या नहीं है तो देखें सबसे पाले बात है कि इसका जो domain 0 to infinity है तो यहाँ पर आप 0 यह से बड़ा ही नंबर रखेंगे न तो mod x का मतलब क्या होता है अगर आप 0 से बड़ा नंबर रखेंगे तो mod का कोई roll ही नहीं है क्योंकि आप जब 0 0 से बड़ा नंबर रखेंगे तो वह 0 या positive ही होगा तो इसका मतलब है कि इस given domain के लिए mod x का simply मतलब है x तो इसका मतलब simply यह function है यह f x वराबर कितना x अब यह आप observe करेंगे कि यहाँ पर आप कोई भी 0 से बड़ा नंबर रखेंगे तो different रखेंगे तो different ही result आएगा तो इसका मतलब है कि इस function के वराण होने के chances है तो आप लोग process wise चलेंगे क्या लिखेंगे let f x 1 is equal to f x 2 ठीक है तो f x 1 किना होगा 1 x 1 f x 2 x 2 तो देखिए f x 1 बराबर f x 2 है तो इसका मतलब है x 1 बराबर x 2 आ रहा है न इसका मतलब हुआ कि yaf is 1 1 function yaf कैसा function है 1 1 now अब हम लोग चेक करते हैं कि क्या yaf function अंटो है तो देखिए इस function का जो range है आप ध्यान दीजे आप रखेंगे तो 0 0 से बड़ा नंबर रखेंगे तो 0 0 से बड़ा ही नंबर आएगा न तो इस function का range है 0 to infinity जबकि यहाँ पे जो code domain mention किया गया है वह r है तो यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं कि जो function का range है वह code domain के बराबर नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ कि if is not unto function मतलब यह function 1 1 तो है लेकिन unto function नहीं है तो देखें यहाँ यहाँ पर जो यह जाम पर लिये इसके तो यह समझ पाए कि कि किसी function को 1 1 दिखाना है यह unto दिखाना है तो आप लोग को कौन सा process follow करना चाहिए अब देखें यहाँ पर हम एक और question लिख रहे हैं इसको भी हैं लोग देखते हैं so that so that f from r to r defined as defined as fx बराबर x plus 1 upon 3 is bijective function is bijective function मलब इस function को हम लोग फिलाल bijective दिखाएंगे तो देखें सबसे पाली बात है कि किसी function को अगर bijective दिखाना है इसका मलब है कि उस function को 1,1 दिखाना है और unto दिखाना है तो पाली लोग 1,1 दिखाते हैं तो कैसे शुरुआत करेंगे let fx1 is equal to fx2 ठीक तो fx1 कितना हो जाएग भाई x1 plus 1 upon 3 है न यकिना हो जाएगा x2 plus 1 upon 3 simplify कर लिजे इसको क्या आगया x1 बराबर x2 तो इसका मलब है निकल के आया कि f is 1,1 function f is 1,1 function तो f जो है वह 1,1 function हो गया अब आंटों के लिए दिखें आंटों के लिए या तो आप range निकाल लिजे या फिर जैसे हम लिख रहे हैं इसको follow करिए तो पहले क्या करिए कि f x को आप लिख लिजे कितना है x plus 1 upon 3 इसको y लिख दीजे तो कितना हो गया x plus 1 upon 3 x की value y के टमी निकाल लिजे 3y minus 1 तो अब यहाँ पे क्या देख रहे है कि कोई भी real number अगर आप यहाँ पे रखेंगे तो 3 multiply होगा 1 minus होगा तो कोई ने कोई real number ही आएगा न और सब real number domain में है तो कैसे लिखेंगे for every y element of r co domain has pre image pre image x r domain कैसे such that such that f x is equal to y मतलब जितने भी y है co domain में सब के लिए यहाँ पर x present है किसमें present है domain में इसका मतलब हो गया कि f is unto f कैसा function हो गया unto function हो गया f one one function है और f unto function है इसका मतलब finally हम लोग यह काने के श्टिती में है कि f जो है वह by objective function है इसका मतलब इस question में function को one one so करना था और साथ में one two so करना था तो one one so कर दिया और one two so कर दिया तो finally हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि given function is your by objective function दिखिए यह का गया है कि check करना है कि यह function one one या one two है या नहीं है अब दिखिए यह function defined है वह one two one defined है और कैसे defined है if one is equal to one plus one by two if one is odd अगर आपको one odd number रखना है तो यहाँ पर रखेंगे और even number रखना है तो यहाँ पर रखेंगे जैसे अगर कोई function अगर one two one है डब्लू डब्लू है तो उसको आप पहले आप mapping बना लेजिए जिससे आपको समझने में थोड़ी सुविदा होगी ठीक है तो फिलार हम लोग इसको mapping को बना लेते हैं देखे यह यह यन two यन वर कर रहा है तो यहाँ पर यह यह लिख दीजिए natural number लिख दीजिए कौन सा one two three इस तरह से natural number है यहाँ आप अभी लिख दीजिए one two three and natural number साभी अब इमेजेज निकालिए देखिए आठ नमबर यहाँ पर one है न रखिए इसमें one plus one by two तो one आ रहा है न one plus one two by two तो one आ गया ठीक बात है उसके बाद देखे two रखिए पर देखिए एक pattern आप आ गए कि यह देख रहा है कि यह function one one नहीं है क्यों क्योंकि देखिए different की image से मा रही है तो हम लोग का काम यहीं पर आसान हो गया कि पर लिख लेंगे कि यह फिस नाट one one ठीक बात है और example जब one one नहीं है बताया गया सबसे best example तो क्या example लेंगे one two element of your domain देखिए one two जो है domain के element है न इसके ठीक है यहाँ पर रख रहे है तो देखिए यफ one रख रहे है तो आ रहा है कितना one प्लस one by two मतलब कितना one और two रख रहे हैं तो यहाँ पर रखेंगे न इवे number तो two by two कितना रहा है one मतलब क्या देख रहे हैं one not equal to two बत क्या यफ one is equal to यफ two मला हम लोग यह दिखा पाये कि यह जो function है यह function one one नहीं है अब चेक करते हैं unto है कि नहीं अब यहाँ पर देखिए क्या pattern पकड़ रहे हैं इसमें देखिए कि क्या सभी English है यही नहीं देखना है तो देखिए one किसकी image है अपने के double की उससे कम की यह pattern देख रहे है two किसकी image है अपने से double की और उससे कम की इसका मतलब क्या हुआ कि for every young element of young co-domain हम यहाँ पर young लिख रहे हैं इसमें यम देख रहे हैं होगा कोई matter नहीं है has two pre-image two pre-images आप कहेंगे two pre-images क्यों हो भाई देखिए यह number जो अपने से double और उससे कम की image है यह number अपने से double एक कम की image है है कौन सा pre-image होगा तो अगर यह two है तो four की image है तो इसका मलदा यम है तो यह किसकी image होगा two yum की and two yum minus one मतलब जितने भी natural number इसमें है जैसे जो yum है वो किसकी image है इस pattern पर अपने से twice की और उससे एक कम की ठीक है तो इसका मलदा है कि yum जितने भी co-domain की member है उनकी दो-दो pre-images है ठीक है इन किसमें in-yarn domain ठीक किसमें in-yarn domain जिसकी दब देखिए यह two yum की image यह yum है और two yum minus one की भी image है हमने मतलब इस yum के लिए दो-दो pre-images है इसका मतलब हो गया कि यह face आंटो क्यों भाई क्यों आंटो हो गया जितने भी elements इसमें है सबकी pre-image होनी चाहिए तो यहां पर यहां लोग आज ज़र कर पा रहे है कि जितने भी element को domain में है उनकी दो-दो pre-image है अब कोई यह कहेगा कि भाई कैसे मालने कि इसकी यह pre-image है तो हम कहेंगे भाई कि इसकी यह image है कैसे मानेंगे इसका मलब है कि यह दोनों की image यह है यह कहा सकते यह की दो-दो pre-image है मलब जितने भी natural number इसके code domain में है सबी engaged है इसका मलब यह जो function है वह unto function है तो देखे इस example में हम लोग यह देख पाए कि जो given function था यह one-one नहीं था लेकिन unto था तो आज लोगों ने कुछ questions लिए जहांपे यह discuss किया कि किसी function को one-one unto या byjective किस तरीके से सो करते हैं तो आज के लिए इतना ही math sky के साथ पढ़ते रहिए सीखते रहिए